Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar Tazkeer. Guys, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं google search ads के बारे में और स्पेसिफिकली हम लोग बात करने वाले हैं कि किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना है जिस वक्त हम अपने सर्च एड्स लिख रहे होते हैं। बहुत सारे लोगों को डाउट रहता है कि हमें अपने सर्च एड्स को किस तरीके से लिखना है। बहुत सारी चीज़ें वो सीख जाते हैं, बट जब लिखने का नंबर आता है कि सर्च एड्स को किस तरीके से लिखना है, एड कॉपी किस तरीके से लिखना है, टाइटल, डिस्क्रिप्शंस, इनमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए, तो इन सारी चीज़ों को थोड़ा सा डिस्कस करेंगे हम लोग इस पर्टिकुलर वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं। जो वीडियो का टॉपिक है that is like write perfect search ads for Google. Fine, तो यहां पर मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं, चलिए शुरू करते हैं। The first thing is match your ad to your landing page content, there should be keyword relevancy. अब इसका क्या मतलब? इसका मतलब यह है कि जिस भी कीवर्ड के ऊपर, जिस भी कीवर्ड के ऊपर आप बिड कर रहे हैं, वो कीवर्ड आपके एड कॉपी में प्रेजेंट होना चाहिए, वो कीवर्ड आपके लैंडिंग पेज में प्रेजेंट होना चाहिए, ताकि there should be some relevancy. तो इस चीज का हमें ध्यान रखना है अपनी एड कॉपी लिखते वक्त। ये तो पहला पॉइंट हो गया। Second point is pursue urgency, insert FOMO elements. अगर आपके कोई ऑफर है तो उसको आप लिखें, एड कॉपी में उसको आप लिखें। आप ऐसा मत सोचिए कि इसको हम नहीं लिखेंगे तब भी काम चल जाएगा, नहीं। अगर आप फियर ऑफ मिसिंग आउट से रिलेटेड कोई एलिमेंट्स हैं, ठीक है, अगर कोई आपका डिस्काउंट है, डिस्काउंट एक्सपायरिंग सून है, तो वो सारी चीजें आप लिखें, फोमो एलिमेंट्स को वहां पर ऐड करें, अपनी एड कॉपी में ऐड करें। तो ये हमारा सेकंड पॉइंट है। The third point is ad extensions. बहुत सारे लोग इसको यूज तो करते हैं, बट आपको इसको थोड़ा सा सीरियसली लेना पड़ेगा, बहुत ही प्रॉपरली आपको इसे एड एक्सटेंशंस को यूज करना पड़ेगा। ट्रस्ट मी, आप कितने भी डेटा उठा के देखेंगे, आप देखेंगे कि हमेशा उन एड्स का सीटीआर अच्छा रहता है, उन एड्स की इवन परफॉर्मेंस अच्छी रहती है। अगर कन्वर्जन की बात करें तो उन एड्स के कन्वर्जन अच्छे रहते हैं जहां पर आप एड एक्सटेंशंस यूज करते हैं। सीटीआर तो एक बात हो गई, सीटीआर तो इंप्रूव्ड रहता ही है, सीटीआर तो अच्छा रहता ही है। तो एड एक्सटेंशंस की इंपॉर्टेंस को भी हमें नहीं यूज करना है। Then fourth point is create multiple ads and test different elements of the ads. अब हमें क्या करना है, जो भी हम एड कॉपी लिख रहे हैं, जो भी हम सर्च एड लिख रहे हैं, उसके अलग-अलग एलिमेंट्स को हमें टेस्ट करना है। जैसे हम हेडिंग को टेस्ट कर सकते हैं, जैसे बाकी की सारी चीजें, दो एड कॉपी हमने बनाई, इसको ऐसे समझते हैं, दो एड कॉपी हमने बनाई, अब दोनों ही एड कॉपी में बाकी सारी चीजें सेम हैं, चेंज करने को क्या किया, केवल हेडिंग, बाकी सारी चीजें कांस्टेंट रखेंगे, केवल हेडिंग वाला एलिमेंट जो है वो हमारा वेरिएबल रहेगा, उसको चेंज करेंगे, तब हमें पता चलेगा कि दोनों एड कॉपी हमारे लिए किस तरीके से परफॉर्म कर रही है। डिस्क्रिप्शन को आप चेंज कर सकते हैं, इवन आप सीटीएस को भी चेंज कर सकते हैं। बहुत सारे लोग जो है वो सीटीएस के ऊपर एक्सपेरिमेंट नहीं करते, बट कॉल टू एक्शन पे भी आपको एक्सपेरिमेंट करना चाहिए। इससे आपको पता चलता है कि आप जो कॉल टू एक्शंस यूज कर रहे हैं वो कितने इफेक्टिव है। तो अगर आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, अगर आप टेस्टिंग कर रहे हैं, तो कॉल टू एक्शन के बेसिस पे जो आप एक्सपेरिमेंट करते हैं, टेस्टिंग करते हैं, उसको इग्नोर ना करें, उसको दिमाग में रखें और कॉल टू एक्शंस को आप टेस्ट करें। Then fifth point is address your audience directly. कोशिश करें कि जो आप अपनी एड कॉपी लिख रहे हैं उसमें आप ऐसे पावर वर्ड्स को यूज करें लाइक यू, योर। इससे क्या होता है, इससे लगता है कि आप डायरेक्ट अपनी ऑडियंस के साथ कन्वर्सेट कर रहे हैं, राइट। तो ये कुछ पांच पॉइंट्स हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग।
और जो हमारा सिक्स पॉइंट है that is use numbers in the headlines, right. Like, uh, जैसे हमारा अगर कोई ईमेल मार्केटिंग सॉफ्टवेयर है, एग्जाम्पल के तौर में मानते हैं हम लोग कि अगर हमारा कोई ईमेल मार्केटिंग सॉफ्टवेयर है और इसके लिए हम, uh, जो है एड लिख रहे हैं, सर्च एड लिख रहे हैं, then we can definitely write number one email marketing software, email marketing software. इसी तरीके से इस टाइप से पावर वर्ड्स हम यूज कर सकते हैं, top rated email marketing software, right. तो आप कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं कि किस तरीके से हमें नंबर्स को या जो हमारे, अ, पावर वर्ड्स हैं उनको हमें अपनी एड कॉपी में यूज करना है। तो ये मैंने कुछ एग्जांपल लिखे, ठीक है, ईमेल मार्केटिंग सॉफ्टवेयर जैसे नंबर वन लिखा हुआ है, तो इस टाइप से आप यूज कर सकते हैं। ये एलिमेंट्स आपके सीटीआर को भी इंप्रूव करते हैं, तो ज्यादातर चांसेस होते हैं कि अगर आप इन सारी चीजों को यूज कर रहे हैं तो आपके एड के ऊपर क्लिक आए। बाकी सारा खेल जो है वो क्लिक के बाद होना है। तो पहली कोशिश तो हमारी यही रहती है कि हम अपने ऐड का इंप्रेशन करा पाएं, राइट, हमारा ऐड शो हो, रैंक हो, और उसके बाद जो सेकंड चीज होती है वो ये होती है कि उसके ऊपर क्लिक आए। तो ये सारे एलिमेंट्स जो हैं वो हमारे सीटीआर को इंप्रूव करते हैं। और उसके बाद हम जाते हैं कन्वर्जन के ऊपर, तो फिर हम वहां पर अपने लैंडिंग पेज के जो हमारे एलिमेंट्स हैं उनका ऑडिट करते हैं और उसको देखते हैं, right. Then use complete character space, जितने भी आपको जैसे हेडलाइन के लिए जितने भी आपको स्पेस मिली है, डिस्क्रिप्शन के लिए जितनी भी आपको स्पेस मिली है, तो आप कोशिश करें कि वो पूरी की पूरी प्रॉपर स्पेस का आप यूटिलाइजेशन करें। अगर वहां पर कुछ आपको थर्टी कैरेक्टर्स दिए हैं, नाइंटी कैरेक्टर्स दिए हैं, तो आप उन थर्टी कैरेक्टर्स को प्रॉपरली फुल जो उनका पूरा पोटेंशियल है उसको यूज करें। Then take into account your customer journey, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखो, जब कभी भी आप अपने कैंपेन रन करोगे, जब कभी भी आप अपना एड डिजाइन करोगे, तो आपके दिमाग में ये चीज होनी चाहिए कि आपका कस्टमर उस वक्त किस स्टेज पे है, अपनी बायर्स जर्नी में किस स्टेज पे है, आपका जो कैंपेन है उसकी टारगेट ऑडियंस क्या है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका कैंपेन रीमार्केटिंग कैंपेन है तो उसकी जो एड कॉपी है वो चेंज हो जाएगी। अगर आपका कैंपेन ब्रांड अवेयरनेस से रिलेटेड कैंपेन है तो उसकी एड कॉपी चेंज हो जाएगी, क्योंकि ब्रांड अवेयरनेस से रिलेटेड अगर हमारा कैंपेन है तो अभी तक जो हमारी ऑडियंस है वो किसी भी तरीके से हमारे प्रोडक्ट के बारे में या सर्विस के बारे में नहीं जानती है, तो हमारी जो एड कॉपी होगी वो एक डिफरेंट टाइप की एड कॉपी होगी। अगर हम रीमार्केटिंग कैंपेन रन कर रहे हैं तो जो हमारी एड कॉपी होगी वो एक डिफरेंट टाइप की एड कॉपी होगी। बात क्लियर हुई कि जब हम बात करते हैं अपने एड कॉपी लिखने की, तो ये चीज इस बात पे भी डिपेंड करती है कि हम वो एड कॉपी, वो कैंपेन जिसको भी दिखाना चाहते हैं वो इस वक्त अपनी कस्टमर जर्नी के किस फेज में है। तो गाइज ये कुछ पॉइंट्स हैं, ये कुछ टिप्स हैं जो अब कभी भी आप अपने गूगल के सर्च एड लिख रहे होते हैं, सर्च एड्स बना रहे होते हैं, उस वक्त ये सारे पॉइंट्स आपको हेल्प करेंगे। गाइज इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.